नमस्कार, मैं हूं नव्या। आइए बात करते हैं बॉलीवुड की। raveena tandon और akshay kumar के iconic song Tip Tip Barsa Pani को करीब 29 साल हो गए, मगर ये गाना आज भी बॉलीवुड के all time hit romantic tracks में से एक है। गाने में raveena tandon और akshay kumar की केमिस्ट्री आज भी लाजवाब लगती है, मगर ये गाना इतनी आसानी से नहीं बना। इसमें कई तब्दीलें हुई तब जाकर रवीना ने गाने के लिए हाँ की थी। एक इंटरव्यू में raveena tandon ने इस गाने से जुड़े कई राज खोले। दरअसल हाल ही में mohra फिल्म के प्रोड्यूसर और राइटर शब्बीर बॉक्सवाला ने बताया कि इस गाने की शूटिंग से पहले raveena tandon घबराई हुई थी। इसको लेकर जब रवीना से सवाल हुआ तो उन्होंने सारी बात खुलकर बताई। रवीना ने इंटरव्यू में कहा कि जब उन्हें इस गाने के बारे में बताया गया तो उन्हें लगा कि ये बेहद ही सेंसुअल गाना होगा, लेकिन जिस तरह से इसे फिल्माया गया उसे देखकर वो बेहद खुश हुई। रवीना से पूछा गया कि टिप टिप बरसा और जुबां पे जो नहीं आए गाने में उनके सेंसुअल अंदाज को दिखाया। इसके जवाब में एक्ट्रेस ने कहा कि मुझे लगता है कि सेक्सुअलिटी और सेंसुअलिटी के बीच हल्का सा फर्क है। एक्ट्रेस ने कहा कि सेक्सी दिखने के लिए जरूरी नहीं कि कम कपड़े ही पहने जाएं, आप अपनी आंखों और चेहरों से भी सेक्सी लग सकते हैं। Tip Tip Barsa Pani गाने के साथ भी ऐसा ही हुआ। मैंने शूट से पहले साफ कर दिया था कि मेरी साड़ी नहीं उतरनी चाहिए, कोई किस सीन नहीं होना चाहिए। गाने शूट पर जाने से पहले मेरी ओर से ना जाने कितने क्रॉस थे, लेकिन जब ये गाना शूट हो गया तो मुझे ऐसा लगा कि इससे परफेक्ट बैलेंस कुछ नहीं हो सकता। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।